नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम पांडे और आप सभी का स्वागत है UP GK tricks की वीडियो में। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में उत्तर प्रदेश के महत्वपूर्ण मंदिर को ट्रिक के माध्यम से याद करने वाले हैं। इससे पहले मैंने उत्तर प्रदेश की जनगणना सहित सत्रह वीडियो ट्रिक के माध्यम से अपलोड कर दिए हैं, तो अगर आपने अभी तक उन वीडियो को नहीं देखा है तो उनकी लिंक आपको कमेंट बॉक्स में पिन की हुई मिल जाएगी, आप वहां से उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो देरी ना करते हुए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं चाइना मंदिर की, जो कि स्थित है श्रावस्ती में। तो आपको पता है जो चाइना की चीज़ें हैं दूसरे देशों की अपेक्षा सस्ती होती हैं। जैसे आपने देखा होगा भारत में चाइना के जो मोबाइल्स होते हैं काफ़ी ज़्यादा सस्ते होते हैं, तो सस्ती फॉर श्रावस्ती। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जो चाइना मंदिर है वो श्रावस्ती में स्थित है। नेक्स्ट है बटुकेश्वर मंदिर, जो कि स्थित है कासगंज के सोरों में। तो कैसे याद हो जाएगा, यहाँ पर देखिए बटुकेश्वर में आपको शब्द मिल जाएगा बटू। बटू को याद करने के लिए कर लेते हैं बटुआ। बटुआ मतलब पर्स की बात हो रही है, और बटुआ में क्या होता है, कैश होता है, तो कैश फॉर कैशगंज। तो आपको याद हो जाएगा कि जो बटुकेश्वर मंदिर है ये कासगंज में स्थित है। अगला जो है वह है सनातन धर्म मंदिर, जो कि स्थित है गौतम बुद्ध नगर में। तो आपको पता है सनातन धर्म में गौ माता का स्थान काफ़ी ज़्यादा ऊंचा होता है, तो गौ माता फॉर गौतम बुद्ध। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि सनातन धर्म मंदिर जो है वो गौतम बुद्ध नगर में स्थित है। फिर अगला है दानवीर कर्ण मंदिर और पांडव मंदिर, जो कि स्थित है हस्तिनापुर मेरठ में। तो कैसे याद हो जाएगा, यहाँ पर देखिए दानवीर कर्ण, कर्ण की बात हो रही है, और पांडव, पांडव मतलब किनकी बात हो रही है, युधिष्ठिर, नकुल, सहदेव, अर्जुन, इनकी बात हो रही है, भीम की भी। तो ये पांडव हैं, मतलब कि पांडव और कौरव से संबंधित बात हो रही है, क्योंकि जो कर्ण थे वो भी नॉर्मली पांडवों के सबसे बड़े भाई थे, लेकिन अगर बात करें तो लड़ रहे थे किसकी तरफ से, कौरवों की तरफ से। तो कौरव और पांडव जो हैं वो पूर्ण रूप से हस्तिनापुर से संबंधित हैं। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि दानवीर कर्ण मंदिर और पांडव मंदिर जो है वो हस्तिनापुर मेरठ में स्थित है। ठीक है, इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं टीकाराम मंदिर की, जो कि स्थित है अलीगढ़ में। तो यहाँ पर देखिए टीका राम मंदिर, यानी ऐसा समझिए कि कोई मंदिर है वहाँ पर जाने के लिए टीका लगाना पड़ता है राम नाम का। ठीक है, राम नाम का टीका लगाना पड़ता है, तो जाहिर सी बात है जितने भी लोग मंदिर के अंदर जाना चाहेंगे सबको टीका लगाना पड़ेगा, है ना। तो ऑल लोगों को राम नाम का टीका लगाना पड़ेगा मंदिर जाने के लिए, तो ऑल फॉर अलीगढ़। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि टीकाराम मंदिर जो है वो अलीगढ़ में स्थित है। फिर अगला है लेहेड़ा देवी मंदिर, जो कि स्थित है महाराजगंज में।
अब देखिए लेहेडा में आपको शब्द मिल जाएगा हेडा, हेड मतलब सिर की बात हो रही है, और महाराजगंज में आपको शब्द मिल जाएगा गंजा, ठीक है, गंजा शब्द। वैसे कासगंज में भी गंज शब्द लिखा हुआ था, लेकिन हम लोगों ने उसको कैश से याद किया था, है ना। बटुकेश्वर मंदिर जो था वो कासगंज में था, लेकिन यहाँ पर गंज को कर लेते हैं गंजा, तो जाहिर सी बात है हेड ही गंजा होता है, है ना, सर ही तो गंजा होता है, अगर सर में बाल ना हो तो इंसान गंजा है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि लेहेडा जो मंदिर है वो कहाँ स्थित है, महाराजगंज में। फिर अगला है इटईवा मंदिर, ये भी महाराजगंज में स्थित है। तो यहाँ पर देखिए ईट कर लेते हैं याद करने के लिए, ठीक है, ईट मतलब खाने की बात, और खाने की अगर बात करें तो सबसे बेहतरीन भोजन किसका होता है, राजा महाराजा का, है ना, वो हमेशा ही छप्पन भोग करते हैं। तो आप ऐसे याद रखिएगा, ईट की बात करें, भोजन की बात करें तो सबसे बेहतरीन भोजन राजा महाराजा का होता है, तो महाराजा फॉर महाराजगंज। तो याद रखिएगा इटईवा मंदिर जो है ये महाराजगंज में स्थित है। नेक्स्ट है दशावतार मंदिर, जो कि स्थित है ललितपुर में। कैसे याद रखेंगे, यहाँ पर देखिए शब्द लिखा हुआ है दशावतार, यानी दस अवतार, और अवतार कौन लेते हैं, देवता लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए देवता अवतार किस लिए लेते हैं, लीला करने के लिए, जैसे राम लीला, कृष्ण लीला, है ना, तो लीला करने के लिए देवता अवतार लेते हैं, तो लीला फॉर ललितपुर। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि दशावतार मंदिर जो है वो ललितपुर में स्थित है, क्योंकि देवता अवतार लीला करने के लिए लेते हैं। फिर अगला है बाबा सोमनाथ जी मंदिर, जो कि स्थित है देवरिया में। तो बाबा सोमनाथ, बाबा मतलब भोले बाबा की बात हो रही है, और आपको पता है भोले बाबा को देवों का देव कहते हैं, है ना, या फिर महादेव कहते हैं। तो देव शब्द आपको मिल जाएगा नाम में, तो देव फॉर देवरिया। तो याद रखिएगा बाबा सोमनाथ जी की मंदिर जो है वो देवरिया में स्थित है। फिर अगला है गोरखनाथ मंदिर, जो कि गोरखपुर में स्थित है, तो ट्रिक बताने की जरूरत नहीं है। अब फिर अगला है गोला गोकर्ण मंदिर, जो कि स्थित है लखीमपुर खीरी में। तो इसको आसानी से याद कर लेंगे। यहाँ पर देखिए गोला गोकर्ण, ठीक है, गौ यानी गौ माता की बात हो रही है, और आपको पता है गौ माता के मिल्क से खीर बनती है, तो खीर फॉर खीरी यानी लखीमपुर खीरी। तो याद रखिएगा गोला गोकर्णनाथ मंदिर जो है वो लखीमपुर खीरी में स्थित है। फिर अगला है भगवान बाराह मंदिर, जो कि स्थित है कासगंज के सौरों में। तो कैसे याद हो जाएगा, यहाँ पर देखिए बाराह मंदिर, याद करने के लिए कर लेते हैं बारह मंदिर, मतलब बारह मंदिर बनाने की बात हो रही है। तो जाहिर सी बात है अगर कोई बारह मंदिर बनाएगा तो उसको बहुत ज़्यादा कैश की ज़रूरत पड़ेगी, है ना, बहुत ज़्यादा कैश की ज़रूरत पड़ेगी। तो कैश फॉर कैशगंज, तो आप ऐसे याद रखिएगा भगवान वाराह मंदिर जो है वो कासगंज के सोरों में स्थित है।
फिर अगला जो है वह है नागेश्वर नाथ मंदिर और ये स्थित है अयोध्या में। तो आपको पता है अयोध्या में लक्ष्मण भगवान ने भी अवतार लिया था, तो जाहिर सी बात है वो किसके अवतार थे? वो शेषनाग के अवतार थे। तो आप ऐसा कह सकते हो कि शेषनाग जी ने अयोध्या में अपना अवतार लिया था। तो यहाँ पर नाग से आपको याद हो जाएगा नागेश्वर नाथ मंदिर और अयोध्या, ठीक है। तो याद रखिएगा नागेश्वर नाथ मंदिर कहाँ स्थित है? अयोध्या में स्थित है, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं ओघड़नाथ मंदिर की, जो कि मेरठ में स्थित है। तो यहाँ पर देखिए ओघड़ में घड़ शब्द लिखा हुआ, याद करने के लिए घोड़ा कर लेते हैं, और मेरठ में आपको शब्द मिल जाएगा रथ। तो रथ कौन हाँकते हैं? घोड़ा, है ना, घोड़े ही रथ को चलाते हैं आगे। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि ओघड़नाथ मंदिर जो है वो मेरठ में स्थित है। फिर अगला है भृगु मंदिर, जो कि स्थित है बलिया में। तो भृगु का एक मतलब होता है भंवरा, और आपको पता है जो भंवरा है वो कलियों के आसपास मंडराता रहता है, तो कलियां फॉर बलिया। तो याद रखिएगा जो भृगु मंदिर है वो बलिया में स्थित है। फिर अगला है शाकंभरी देवी मंदिर, जो कि सहारनपुर में स्थित है। तो यहाँ पर देखिए शाकंभरी में कम भारी, मैंने आपको मेला वाले वीडियो में भी ये याद करवाया था, क्योंकि जो शाकंभरी मेला है वो भी यहीं पर लगता है शाकंभरी देवी मंदिर के पास ही। तो आसानी से याद करवाया था मैंने आपको कि वहाँ पर शब्द लिखा हुआ था कम भारी, है ना। तो कम मान लीजिए कोई भी व्यक्ति है जो कि ज़्यादा भारी चीज़ ले जा रहा है, तो अगर कोई दूसरा व्यक्ति उसको सहारा दे दे, मान लीजिए किसी के पास दो पोटली है, भारी है, और अगर कोई व्यक्ति सहारा देकर एक पोटली ले रहा है तो जाहिर सी बात है अब कम भारी हो जाएगा। क्यों? क्योंकि सामने वाले ने सहारा दे दिया और एक पोटली ले ली, तो कम भारी सहारा से हो जाता है। तो कम भारी फॉर शाकंभरी देवी मंदिर। तो याद रखिएगा शाकंभरी देवी मंदिर जो है वो सहारनपुर में स्थित है। नेक्स्ट है भीतरगांव गुप्तकालीन मंदिर, जो कि स्थित है कानपुर नगर में। तो यहाँ पर देखिए नगर शब्द लिखा हुआ और आपको पता है कोई भी क्षेत्र हो पूर्ण रूप से नगर नहीं होता है, कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत वहाँ पर झुंगी बस्तियाँ होती हैं, है ना। तो कुल मिलाकर आप ऐसा कहिए कि यहाँ पर नगर शब्द लिखा हुआ है और भीतर गांव में आपको शब्द मिल जाएगा भीतर गांव और गुप्तकालीन में गुप्त। यानी कहने के तो ऐसा बोला जा रहा है कि कानपुर पूरी तरह से नगर है, कानपुर नगर, लेकिन यहाँ पर गुप्त रूप से भीतर गांव भी है। भीतर मतलब अंदर होता है, तो अंदर गांव भी है गुप्त रूप से, लेकिन इसको बोल रहे हैं कि पूरा का पूरा कानपुर नगर है, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि भीतर गांव गुप्तकालीन मंदिर जो है वो कानपुर नगर में स्थित है। फिर अगला है कुंतेश्वर मंदिर, जो कि बाराबंकी में स्थित है। तो कुंते को कर लेते हैं कुत्ते, ठीक है, केवल याद करने के लिए इसको गलत ढंग से नहीं लेना है आपको। तो कुत्ते क्या करते हैं, भौंकते हैं। तो ऐसा समझिए कुत्ते बहुत ज़्यादा भौंक रहे हैं तो बोल देते हैं बारह भौंकी, है ना। तो बारह भौंकी तो फॉर बाराबंकी। तो याद रखिएगा कुंतेश्वर मंदिर जो है वो बाराबंकी में स्थित है।
फिर अगला है बेल्हा देवी मंदिर जो कि प्रतापगढ़ में स्थित है। तो यहाँ पर प्रताप में आपको पत्ता शब्द मिल जाएगा, मतलब पत्ता, और यहाँ पर बेल्हा में बेल, तो आपको पता है बेल पत्र होता है जो कि भगवान भोलेनाथ को चढ़ता है, तो आप ऐसे याद रखिएगा बेल पत्र, बेल फॉर बेल्हा मंदिर और पत्र फॉर प्रतापगढ़ है। फिर अगला मंदिर जो है वो है देवकली मंदिर जो कि औरैया में स्थित है। तो देवकली में आपको दे के बाद वकली शब्द मिल जाएगा या फिर वक। वक आपको पता है एक पक्षी है और गौरैया भी एक पक्षी है, गौरैया फॉर औरैया। तो याद रखिएगा कि देवकली मंदिर जो है औरैया में स्थित है। फिर अगला है मकरवाई मंदिर जो कि महोबा में स्थित है। तो यहाँ पर महोबा में माह शब्द मिल जाएगा और मकरवाई में फर्स्ट लेटर और लास्ट लेटर अगर देखें तो क्या मिल जाएगा शब्द, माँ और ई, यानी मई। मई एक माह यानी मंथ का नाम है, तो आप ऐसे याद रखिएगा माह फॉर महोबा। इसके बाद अगला है मेढुक मंदिर जो कि लखीमपुर खीरी में स्थित है। तो इससे पहले मैंने गोला गोकर्णनाथ मंदिर याद करवाया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि गौ माता के मिल्क से खीर बनती है, तो अगर खीर बनेगी तो उसको ढक कर रखेंगे, तो ढक फॉर मेढुक। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि मेढुक मंदिर जो है लखीमपुर खीरी में स्थित है। फिर अगला है लाडली जी मंदिर जो कि मथुरा में स्थित है और साथ ही साथ हरिदेव जी मंदिर जो है ये भी मथुरा में स्थित है। तो ट्रिक बताने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपको पता है लाडली जी मतलब राधा रानी और हरिदेव, हरि मतलब किसकी बात हो रही है, भगवान विष्णु की, और भगवान विष्णु के अवतार कृष्ण थे जो कि मथुरा से ही संबंधित हैं। तो ट्रिक बताने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, आपको याद है आसानी से कि लाडली जी मंदिर और हरिदेव जी मंदिर जो है ये मथुरा में स्थित है। साथ ही साथ जो प्रेम मंदिर है वो भी मथुरा में स्थित है। फिर अगला है अक्षय वट मंदिर जो कि प्रयागराज में स्थित है। तो अक्षय वट की बात हो रही है, अक्षय में आपको शब्द मिल जाएगा छः, और प्रयाग को याद करने के लिए कर लेते हैं प्रा के बाद योग। तो जाहिर सी बात है योग करने से शरीर जो है वो अक्षय होता है, मतलब शरीर को किसी भी प्रकार की क्षति, क्षय मतलब नुकसान नहीं होता, तो अक्षय है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि अक्षय वट मंदिर जो है वो प्रयागराज में स्थित है। और आपको पता ही है कि राम जी का मंदिर कहाँ बना है, तो राम जी का मंदिर अयोध्या में बना है, रामलला मंदिर। तो ट्रिक से बताने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से अपना वीडियो कंप्लीट हुआ। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताना है, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।